Hello viewers, welcome to A arkitchen. आज हमारे किचन में बन रही है मज़ेदार Chana chat. तो आइए हम अपनी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें जो इंग्रेडिएंट की ज़रूरत है, 250 ग्राम मैंने बॉयल चने ले लिए हैं, एक प्याज ले ली है, एक टमाटर ले लिया है, Papri ले ली है, हरा धनिया हरी मिर्चें ले ली हैं, आलू बॉयल करके मैंने इनको कटिंग कर लिया है और chat masala ले लिया है। अब मैं जो बॉयल चने हैं उनमें बाकी Ingredients ऐड करती जाऊंगी। प्याज, टमाटर, आलू, हरा धनिया और हरी मिर्च। मैं इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके दो लेमन ले लूँगी और उनको कटिंग करके इसमें इसका जूस ऐड कर दूँगी। एक एक करके इसी तरीके से हम अच्छे से इसमें ऐड करते जाएंगे। लेमन जो है वो चाट में बहुत मज़ेदार टेस्ट देता है, बहुत मज़े का लगता है। हम सारे नींबुओं को अच्छे से निचोड़ लेंगे और सारा रस इसमें ऐड करके इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसमें हरा धनिया, Papri और अब हम इसके ऊपर chat masala स्प्रिंकल कर देंगे। ये हमारी मज़ेदार kkhati chat तैयार है। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत मज़ेदार रेसिपी है। तो अब आइए अब हम अपनी दूसरी चाट की रेसिपी देखते हैं। इसके लिए मैंने 250 ग्राम चने ले लिए हैं, बॉयल बॉयल आलू ले लिए हैं, हरा धनिया हरी मिर्च ले ली है, उनको कट कर लिया है, प्याज ले ली है, टमाटर ले लिए हैं, उनको भी मैंने क्यूब्स में कट कर लिया है, Papri ले ली है, chat masala ले लिया है और दही ले लिया है। दही आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ऐड कर सकते हैं इसमें। तो आइए हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। मैं सबसे पहले एक बाउल में चने डाल दूँगी, इसके बाद प्याज फैला दूँगी इसके ऊपर। अब मैं इसमें टमाटर ऐड करूँगी और हरी मिर्च। अब हम इसमें बॉयल आलू जो मैंने कटिंग करके रख लिए थे वो ऐड कर दूँगी।
हरा धनिया ऐड कर लेंगे हम इसमें। और हम इसमें chat masala स्प्रिंकल कर देंगे। Chat masala स्प्रिंकल करने के बाद मैं इसमें दही ऐड कर दूंगी और दही को जो है वो पूरे बाउल में अच्छे से फैला दूंगी। अब मैं इसके ऊपर Papri और chat masala स्प्रिंकल कर दूंगी। ये हमारी मज़ेदार टू वेज चाट तैयार है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इफ्तारी में बहुत मज़ेदार लगती है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट करना मत भूलिएगा। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।